पहले मैं प्रसव के बाद के उन लक्षणों के बारे में बताती हूँ जो उन महिलाओं को हो सकता है जो महिला अभी-अभी या कुछ दिन पहले ही माँ बनी है। प्रसव के बाद खून का अधिक बहाव होना, शौच जाने में परेशानी होना या फिर पेट में ज़्यादा दर्द होना, अगर ये सब लक्षण दिखे तो तुरंत अस्पताल जाना चाहिए। देखो, ये समय माँ और बच्चा दोनों के लिए बहुत ही नाजुक होता है। इस समय ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। असल में बुखार हो जाए या चक्कर आए, अचानक नज़र धुंधली हो जाए तो इसे हल्के में मत लेना। ये सभी खतरे के लक्षण होते हैं। ऐसा लक्षण दिखे तो तुरंत स्वास्थ्य केंद्र में ही जाना। तुम्हें इस बात का ध्यान रखना है कि बच्चा ठीक से दूध पी रहा है कि नहीं, बच्चे को दूध पीने में कोई परेशानी तो नहीं हो रही है। और साथ ही ये भी ध्यान रखना है कि बच्चे के शरीर का तापमान ना बहुत अधिक ठंडा हो और ना ही गर्म हो। और अगर बच्चे की हथेली या उसका तलवा पीली दिखाई दे तो ये भी खतरे के लक्षण हैं। अगर बच्चे में कोई खतरे का लक्षण दिखता है तो उसे आशा दीदी के पास जाना चाहिए या किसी स्वास्थ्य केंद्र में जाना चाहिए। और हाँ, बच्चे के लिए भी किसी घरेलू नुस्खों में नहीं पड़ना चाहिए।